स्वागत है आपका Abhiclassesdoubt में। और आज आपका सवाल है स्थानिक तथा लुप्त प्रजातियों में क्या अंतर है। तो हम इसे इस प्रकार से लिखेंगे, एक और हम स्थानिक जो जानवर है या प्रजाति है उसके विषय में लिखेंगे और दूसरी ओर लिखेंगे लुप्त हो चुके प्रजाति के विषय में। ओके, आप परीक्षा में यहाँ पर जरूर लिखिएगा स्थानिक और इस और आपको लिखिएगा लुप्त प्रजातियां। ओके, तो चलिए हम इसका उत्तर लिखते हैं। देखिए, अस्थानिक ये वो प्रजातियां हैं जो उन क्षेत्रों में पाई जाती है जो प्राकृतिक और भौगोलिक रुकावटों के कारण अलग पड़ गए और यहाँ पर जो भी प्रजाति रहते थे उस पर किसी भी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ा। जबकि लुप्त प्रजातियों की बात करें तो ये वो प्रजातियां हैं जो अपने स्थान पर देखने में नहीं मिलती है, यानी कि जहां पर यह रहते थे वहां पर जब ये खोजा गया तो ये प्रजातियां पूरी तरह से लुप्त हो गए हैं, वहां पर इन्हें नहीं पाया गया। स्थानिक प्रजातियां जो है ये अभी जीवित है, इन यानी कि ये पूरी तरह से धरती पर खत्म नहीं हुआ, लेकिन ये संकट में है और इनका अस्तित्व जो है कुछ विशेष प्रदेश तक ही सीमित है। इसके बाद आप इसे दूसरे स्थान पर नहीं देख पाइएगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए अंडमानी सुअर, ये आपको अंडमान में ही मिलेगा। उसी प्रकार से निकोबारी कबूतर, ये आपको निकोबार आइलैंड में ही मिलेगा। जबकि लुप्त प्रजातियों की बात करें तो ये पहले से ही दुनिया में लुप्त हो चुके हैं और इनका मिलना बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है। साथ ही साथ इसका उदाहरण की अगर बात करें तो एशियाई चीता, गुलाबी सिर वाली बत्तख पूरी तरह से धरती पर विलुप्त हो चुके हैं। तो ये था स्थानीय और लुप्त प्रजातियों में अंतर। आपके सवाल का जवाब आप अपना डाउट्स जरूर कमेंट कीजिएगा। Thank you.